जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल edunotes click पर। देखिए दोस्तों, यहाँ पर ministry of railway की तरफ से RRC group D result से संबंधित दोस्तों यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस जो है जारी कर दिए गए हैं। दोस्तों group d result से रिलेटेड आपका फिजिकल से संबंधित दोस्तों यहाँ पर नोटिस जो है जारी कर दिए गए हैं। दोस्तों ये बिल्कुल Official notice है। तो चलते हैं, चलिए दोस्तों चलते हैं नोटिस की तरफ। तो देखिए दोस्तों, मैं नोटिस की बात करूँ तो यहाँ पर south central railway railway recruitment cell दोस्तों यहाँ सिकंदराबाद की तरफ से नोटिस जो है पब्लिश किया गया है। और देखिए दोस्तों, पब्लिश डेट की मैं बात करूं तो यहाँ पर 7 दिसंबर 2022 के दोस्तों आज ही का ये डेट है। देखिए दोस्तों नोटिस देखें तो यहाँ पर for candidate appeared for CBT CEN number RRC zero one oblique दो हज़ार उन्नीस लेवल वन पोस्ट। देखिए दोस्तों यहाँ मैं टॉपिक फर्स्ट नंबर का, का यहाँ पर बात करूँ दोस्तों तो देखिए the computer based test CBT result for level one post notified against CEN RRC zero one oblique दो हज़ार नौ सॉरी दोस्तों दो हज़ार उन्नीस कंडक्ट फ्रॉम सत्रह अगस्त दो हज़ार बाईस से ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस in various phases by RRBs will be conducted shortly. तो देखिए दोस्तों इसमें यही कह रहा है कि जो जितने भी आरआरबी से दोस्तों ministry of railway के अंतर्गत जितने भी आरआरबी सेंटर हैं वहाँ दोस्तों यहाँ पर देखिए सत्रह अगस्त से दोस्तों ग्यारह अक्टूबर तक यह जो एग्ज़ाम एग्ज़ाम जो है दोस्तों कराया गया था। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट मैं सेकंड टॉपिक की बात करूँ तो देखिए दोस्तों all the candidate the candidate expecting to be qualified in CBT are advised to be ready for physical efficiency test PET which will be conducted for the shortlisted candidate during first or second week of January 2023 tentatively। इस तरह से दोस्तों, तो देखिए दोस्तों यह आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, क्योंकि यहाँ यही कहा जा रहा है दोस्तों कि आपके जितने भी कैंडिडेट हैं जिनको लग रहा है कि हम क्वालिफाई कर लेंगे, तो वो दोस्तों यहाँ पर ready for physical efficiency test PT के लिए दोस्तों आपको तैयार रहने के लिए कहा जा रहा है। और यह जो फिजिकल है दोस्तों वह इसमें मेंशन कर दिया गया है, दे दिया गया है कि जनवरी के फर्स्ट और सेकेंड वीक में दोस्तों आपका फिजिकल जो है स्टार्ट हो जाएगी। इसीलिए दोस्तों अभी काफ़ी समय है, आपको यही कहना चाहूँगा कि आप जो है अपनी तैयारी जो है अभी से तैयारी में लग जाएं। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं थर्ड नंबर टॉपिक की बात करूँ तो देखिए दोस्तों देखिए दोस्तों, इसमें कहा गया है कि based on the merit of the candidate in the CBT, candidates shall be called for PET three times the community wise total vacancy of the post notified against RRBs या RRCs. However, railways reserve the right to increase decrease this ratio as required to ensure availability of adequate reasonable number of candidate for all the notified post. Passing physical efficiency test PET is mandatory and the sum will be qualifying in nature. The criteria criterion for PET is as under. तो देखिए दोस्तों, इसमें यही कहा जा रहा है कि जितने भी आ, जो कैंडिडेट है जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे दोस्तों पीटी के लिए, उनके जो है दोस्तों थ्री टाइम्स, कहने का मतलब यह है दोस्तों कि जितना भी जिस जोन में जितना भी पोस्ट है उ, उस पोस्ट के तीन गुना दोस्तों कैंडिडेट को वहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और फिर दोस्तों यह जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होने वाला है वह दोस्तों सिर्फ क्वालिफाई मार्क है दोस्तों, आपको इसमें नंबर एड कहीं ऐड नहीं होगा, ये सिर्फ क्वालिफाइंग करना है दोस्तों इसमें। फिर चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि जो फिजिकल स्टैंडर्ड है उसमें क्या क्या रखा गया है, क्या क्या करना होगा। तो देखिए दोस्तों पीटी के लिए मेल कैंडिडेट की मैं यहाँ पर बात करूँ, मेल कैंडिडेट की, तो इसमें देखिए दोस्तों कहा गया है कि 35 किलो का दोस्तों आपका वजन जो भी रहेगा उसको दोस्तों आपको उठा करके 100 मीटर दोस्तों आपको चलना है। और यह टाइम ड्यूरेशन रहेगा दोस्तों इसके लिए दो मिनट में आपको पैंतीस किलो का वजन जो है उठा के चलना पड़ेगा दोस्तों। सौ मीटर चलना है आपको दो मिनट में। और उसके बाद दोस्तों फिर सेकंड सेकंड वाला इसके अंतर्गत एक किलोमीटर दोस्तों आपको चार मिनट पंद्रह सेकंड में आपको कवर करना पड़ेगा। और फिर दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट मैं फीमेल कैंडिडेट वालों की यहाँ पर बात करूँ तो इसमें भी देखिए दोस्तों जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए अब बीस किलो का वजन दोस्तों आपको उठाना है और वही सौ मीटर दोस्तों आपको दो मिनट में आपको चल के या जैसे भी चल के ही एक्चुअली चल के ही जाना है दोस्तों इसमें। फिर देखिए दोस्तों आ, महिलाओं के लिए जो नेक्स्ट आपका फिजिकल होगा उसके अंतर्गत दोस्तों आपको एक किलोमीटर जो है आ, रनिंग करना पड़ेगा दोस्तों। उसके लिए पाँच मिनट चालीस सेकंड आपके पास समय रहेगा दोस्तों। यहाँ जो फिजिकल स्टैंडर्ड है वो सिर्फ क्वालिफाई करना है। फिर नेक्स्ट देखिए दोस्तों, नेक्स्ट मैं टॉपिक की बात करूँ यहाँ पर फोर्थ नंबर की, तो इसमें देखिए दोस्तों इसके अंतर्गत जो रेलवे से अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की है दोस्तों उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि देखिए the persons with benchmark disability P W B D and course completed act apprenticeship C C A A S are exempted for appearing for P T. दोस्तों इसमें यही कह रहा है कि जो विकलांग कैटेगरी हैं दोस्तों, पी डब्ल्यू बी डी के अंतर्गत आते हैं, और जो अप्रेंटिस कैंडिडेट हैं उनके लिए यहाँ पर फिजिकल स्टैंड नहीं रहे नहीं है दोस्तों, उनको फिजिकल फिजिकली दोस्तों पीटी को इसमें हटा दिया गया है उन लोग के लिए। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं नेक्स्ट टॉपिक की बात करूँ दोस्तों छठवें नंबर की, तो इसमें देखिए दोस्तों इसके अंदर कहा गया है कि candidate are advised to visit only the official website for RRB या फिर RRC and beware of fake website and social media content put up by unscrupulous elements tout. दोस्तों इसमें यही कह रहा है कि कैंडिडेटों को एडवाइस सलाह दिया जा रहा है दोस्तों कि फेक न्यूज़ के चक्कर में ना रहें आप। रेगुलरली दोस्तों यहाँ पर जितने भी रेल, रेलवे की जो आरआरबी है या फिर आरआरसी साइट है उसी को दोस्तों आप फॉलो करें, उसी में जो नोटिस पब्लिश किए जाते हैं उसी पर विश्वास करें। तो इस तरह से दोस्तों जो रेलवे ग्रुप डी के जो कैंडिडेट है दोस्तों उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी दोस्तों यहाँ पर। दोस्तों जिनको लग रहा है कि मेरा हो जाएगा वो बिल्कुल यहाँ पर फिजिकल की जो है दोस्तों तैयारी में लग जाएं, अब बिल्कुल ही समय नहीं है आपके पास। तो चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें और लाइक कर दें दोस्तों, और जो भी डाउट है वो कमेंट बॉक्स में सेंड कर दें ताकि हम उसका जवाब दे सकें। तो चलिए दोस्तों हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।